ऐसा कोई माध्यम नहीं। इसके लिए आपको अपने पैसे को मार्केट में लगाना होगा, चाहे निवेश करें, चाहे किसी financial इंस्टीट्यूशन में डिपॉजिट करें। इसके अलावा अगर और आप कुछ कर रहे हैं, ले जा कर के आपने रख दिया बैंक बैंक के लॉकर में, तो इन्वेस्टमेंट नहीं। हाँ, अगर बैंक में डिपॉजिट कर दिया, किसी स्कीम में लगा दिया, उनके एफ डी आर कर दिया, तो वो जो है आपका सेविंग हो जाएगी। निवेश तो नहीं कहा जाएगा, निवेश उसी को कहा जाएगा, इन्वेस्टमेंट उसी को कहेंगे जो आपके इन्फ्लेशन को बीट करे। ऐसा नहीं कि इन्फ्लेशन आगे आगे चले, आपका निवेश जो है पीछे पीछे चले, इन्वेस्टमेंट का रिटर्न उससे पीछे चले, तो ये आपके लिए नुकसान का सौदा है। तो जब s I p का हो साथ, फिर चिंता की क्या बात। देखिए, अपने पास एक क्वेरी आया करती है, हम लोगों ने कई वीडियोस बनाए हैं, इस पे जो है चर्चा भी हुई, लेकिन हमने सोचा कि जब दो चार बीस पच्चीस वीडियो हो जाते हैं तो एक बात मैं रिपीट किया करूं हमेशा, क्योंकि नए अपने यूट्यूब सदस्य में सदस्य जुड़ते हैं यूट्यूब परिवार में, जिनके लिए बिल्कुल नया होता वो। पुराने वाले लोगों के लिए तो हो सकता है कि लगे कि हाँ ये मेरे लिए फालतू की बात है, ये हमको मालूम आता है, लेकिन जो लोग नए आते हैं, आप ये भी सोचिए कि आपके पीछे जो लाइन आ रही, ये जो लोग नए आ रहे हैं उनके लिए ये बात बिल्कुल नई है। तो s I p क्या होती है? सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान होता है, कैसे काम करती है, इसको निवेश, इसको शुरुआत करने के लिए हम क्या करें, कहाँ से करें, कैसे करें, इस पे आज थोड़ा सा हम बताएंगे। देखिए, अगर आप s I p करना चाहते हैं या म्यूचुअल फंड में निवेश करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपके पास अपनी एक के वाई सी बनानी पड़ेगी, बनवानी पड़ेगी। वो कहीं से भी बनवावें, चाहे म्यूचुअल फंड कंपनी में जा कर के बनवा लें, या आपके पास पड़ोस में कोई म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर्स, एडवाइजर हो, financial कंसल्टेंट्स हो, उनसे बनवा लीजिए। अगर बैंक म्यूचुअल फंड का काम करते हैं उनके पास चले जाइए, या ऑनलाइन कोई ऐसे प्लेटफॉर्म, कई प्लेटफॉर्म है जहां से भी आप कर सकते हैं। तो के वाई सी बनाने के लिए आपके पास क्या-क्या होना चाहिए? आपके पास एक पैन कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए। ये दो डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जो हर एक आदमी के पास एक ही होंगे, दो नहीं होंगे। अगर दो हैं तो ये आपका गलत है, एक सरेंडर कर दीजिए। हर एक आदमी के पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, बैंक अकाउंट नंबर होना चाहिए, उसकी चेक रखिए या अकाउंट प्रूफ रखिए कि ये आपका ही है। अगर ये सारी चीज़ें हैं तब आप म्यूचुअल फंड में या s I p की शुरुआत करने की सोचिएगा। उसके अलावा आप अपना नामनी भी अपडेट कर लीजिएगा, नामनी भी पूछेंगे वो।
और फिर नॉमिनी के साथ साथ आपके पास ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें, इतनी चीज़ें होनी चाहिए। उसके बाद आपकी केवाईसी बन जाएगी। जब केवाईसी आपकी बन जाएगी, केवाईसी बनाने के लिए आपको हमने तीन चार बात चीज़ें बताई हैं। या तो आप किसी financial एडवाइज़र के पास जा कर के जो म्यूचुअल फंड का काम करते हैं, या बैंक में जा कर के बनवा सकते हैं, या जो है म्यूचुअल फंड कंपनी अगर आपके पास पड़ोस में उनसे जा कर के कर सकते हैं। अगर आप सक्षम हैं, इंटरनेट वगैरह से फ्रेंडली यूज हैं, तो आप उससे भी बना सकते हैं। कई ऐप हैं, कई किसी भी म्यूचुअल फंड कंपनी की साइट पे जा कर के बना सकते हैं और उसके द्वारा फिर निवेश हो जाएगा। अगर मान लो इन सब चीज़ों में दिक्कत आ रही है तो आप मेरे ऑफिस में संपर्क करिए, तो आपकी पूरी हेल्प की जाएगी, आपका निवेश भी करा दिया जाएगा और आपको जो है, और एक लिंक भी देखेंगे हमारे डिस्क्रिप्शन में लगा होगा, लिंक भी लगा होगा और एक ऐप भी लगा होगा, उससे भी आप कर सकते हैं। अगर इसमें भी आपको नहीं लग रहा कि हम सक्षम नहीं है तो उसी में फ़ोन नंबर होंगे, संपर्क करिए, हमारी टीम आपका पूरा सहयोग करेगी। तो जब s I P का साथ हो, चिंता की क्या बात। देखिए, s I P morning walk की तरह है। जैसे हम मॉर्निंग वॉक करने जाते हैं या योगा करते हैं, योग करते हैं, तो उससे हमेशा स्वस्थ रहते हैं, दवाइयाँ कम से कम लेनी पड़ती हैं। उसी तरह से जो है आप इसको कह सकते हैं कि s I P भी आपकी जो है एक financial योग है, वित्तीय योग है। कि financial योग या जो है मॉर्निंग वॉक, इसलिए financial मॉर्निंग वॉक कि आप एक छोटा छोटा अमाउंट निवेश कर रहे हैं, हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार ऐसे कर रहे हैं, एक साथ नहीं कि पूरा पूरा आपने कर दिया। जब आपका छोटा छोटा इन्वेस्टमेंट होता रहेगा तो आगे चल करके ये आपका एक बड़ा अमाउंट बनेगा, जिससे आपके सारे के सारे खर्चे या जो आपने अपने खर्चे सोच रखे हैं वो पूरे होंगे। अब एक क्वेरी भी पूछी गई है हमसे, किसी ने कल पूछा था कि हम रिटायर्ड पर्सन हैं और पंद्रह साल में इनको दो करोड़ रुपए चाहिए, क्या करना होगा। और दूसरी बात इन्होंने लिखी है कि पचास हज़ार रुपये ही इनकी पेंशन आती है। देखिए, जब पचास हज़ार रुपये आपकी पेंशन आती है तो आप पंद्रह साल में दो करोड़ रुपए कैसे पूरे करेंगे? इसके लिए तो आपको जो है साढ़े बत्तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये की एक s I P चलानी होगी। बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये की एक s I P चलानी होगी और आपकी पेंशन ही पचास हज़ार रुपये है। इसके अलावा अगर कोई इनकम है आपके पास तो आप अपनी s I P continue करिएगा, आपके दो करोड़ रुपए बड़ी आसानी से पूरे हो जाएंगे।
तो आज हमने चर्चा किया है कि जब s I p का साथ हो तो चिंता की क्या बात है। आशा है सभी लोगों को इसमें काफ़ी कुछ समझ में आएगा, कैसे निवेश की शुरुआत करें ये भी हमने बताया है। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले वीडियोस का लिंक आपको, वीडियो का लिंक आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।